प्राणों के साथ साक्षिध्या, साक्षिध्यान का भ्यास द्रष्टा हो करके, तटस्थ हो करके, द्रष्टा, द्रिशिमात्र, शुद्धो की प्रत्यानाश, थोड़ी देर संकल्पो पूर्वक शरीर को, इंद्रियों को, मन को, विजार को, घर, परिवार, बिजनेस, व्य अपार को इस हमजार को, पूरि समस्ट्री को साक्षी भाव से देटाधा अपंजा, साक्षी थे और जब हम ऐसे दर्षटा होकर गए, त्रकस्ट होकर के, बोड़ी से, माइंड से, थौट से, ऑमोशन से दिटाइच होकर के और अपने सुरूप में, अपने निजता में, हम स्वभाव से ही सच्चिदार अंदर सुरूप आत्मा है, जब बोड़ी से डिटेच होंगे, जब माइंड से, थोट से, इन फिजिकल, मेट्रिस्टिक एमोशन से दूर होंगे, तभी तो अपने आत्म चेतना में, आत्म मैं कौन, थोड़ी देर के लिए ऐसे मौन भी रहा कर, अपने सुरूप में उतरा कर, और ये आत्म बोड़, ये आत्म नभूती, ये सेट्रिलाइजेशन सब के भीतर है, और इस आत्म नभूती से, आत्म अनुशासन से, हम आत्मा रोहन को उप्लब्द होते हैं, आत्म ज् अनन्त ज्यान, अनन्त सम्वेदनव, अनन्त विद्या विभूत जैस्वर्ये सामर्थे को पुर्शार्थ को पराकरम को अनुभव कर पाते हैं.